पापले सीरियल अनुपमा में पहले ही परी तोष ने किंजल को बहुत दर्द दिया है फिर भी उसे संतुस्टी नहीं मिली कि उसने अपनी खुद की बेटी परी को अगवा कर लिया है और कहीं दूर ले जाकर छुप गया है जी यहां दोस्तों माना की तोष परी के पिता है और उसे अपनी बेटी के साथ लेने का पूरा हक है लेकिन उसने किंजल के साथ जो किया है वो बहुत गलत किया है दरसल परी तोष ने प्लेगनेंसी के टाइम पर तो किंजल का साथ छोड़ दिया था और ये तक कह दिया था कि इसकी कोक में पल रहा बच्चा मेरा नहीं है पर अब जब किंजल ने परी को जनम दिया तो तोशू उस पर हग जताने आ गया लेकिन किंजल ऐसे हैवान का साया भी अपनी बेटी पर पढ़ने देना नहीं चाहती है ऐसे में गुस्ते की आख में भड़का परी तोश परी को सबसे चुपा कर कहीं दूर ले गया जिसके चलते किंजल बावली हो गई है क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे इसने सिर्फ एक ही जित पकड़ी है कि इसे अपनी बेटी किसी भी हाल में चाहिए पर आने वाले दिनों में ये जित किंजल पर इतनी भारी पड़ेगी कि इसका मानसिक संतुलन बिगड़ जाएगा और वो बिलकुल पागल हो जाएगी यहां तक कि एक डॉल को अपनी बेटी मानगार उसके साथ भी खेलेगी और अजी बजीब से बरताव करेगी जिससे ऐसी हाल अतम देखकर अनुपमा को बहुत दुख होगा वेल दोस्तों क्या इस सिचुएशन में अनुपमा किंजल को संभाल पाएगी कमेंट करके जरूर बताएं साथ यसी तमाम खबरे जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले